आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, हमारा क्वेश्चन है the roots of the equation a x square plus b x plus c is equal to zero, a belongs to positive real numbers, are two consecutive odd positive and options हमें दिए हैं कि क्या रिलेशन बनेगा। हमारे पास इक्वेशन क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है a x square plus b x plus c is equal to zero और हमें बोला गया है कि ए जो है वो आर प्लस में बिलोंग कर रहा है, यानी आर प्लस यानी पॉजिटिव रियल नंबर्स, ठीक है, पॉजिटिव रियल नंबर्स यानी ए क्या है हमारा ग्रेटर देन जीरो है। अब अगर ए ग्रेटर देन जीरो है तो ये ग्राफ कैसा बनेगा, ये बनेगा अपवर्ड पैराबोला, ठीक है, अपवर्ड पैराबोला फॉर्म होगा ये। तो कैसे कैसे बनेगा ये अपवर्ड पैराबोला, कुछ इस तरीके का, कुछ इस टाइप का पैराबोला बनेगा ये, ठीक है। और ऊपर से हमें बोला गया है कि ये जो हमारे रूट्स हैं इसके, ये जो रूट्स हैं ये कैसे हैं, ये कंसेक्यूटिव ऑड पॉजिटिव हैं, ठीक है, ये कंसेक्यूटिव ऑड एंड पॉजिटिव, तो इसी टाइप का कुछ बनेगा। तो ये जो हमारे रूट्स हैं इधर, ये क्या है, कंसेक्यूटिव ऑड, और यहाँ पे जो इसका वर्टेक्स बनेगा, वर्टेक्स ऑफ अ पैराबोला क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा minus b upon two a. तो ये क्या हो जाएगा हमारा इवन नंबर हो जाएगा, क्योंकि ये यहाँ पे लाई कर रहा है minus b upon two a, क्योंकि दो कंसेक्यूटिव नंबर्स जो ऑड हैं जैसे वन एंड थ्री, उनके बीच का जो नंबर होगा टू वो इवन है, ऐसे ही थ्री एंड फाइव उनके बीच का नंबर फोर इवन है। तो कंसेक्यूटिव ऑड नंबर्स हैं ये दोनों, तो इनके बीच का जो ये नंबर है वर्टेक्स ऑफ अ पैराबोला, ये क्या हो जाएगा, इवन हो जाएगा, ठीक है। अब अगर ये इवन हो गया और हम देख सक रहे हैं कि ये positive side of x axis में है, तो यानी minus b upon two a एक तो इवन है और एक ग्रेटर देन जीरो है, और हम जानते हैं कि ए ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है। तो इधर से क्या आ जाएगा कि b upon two a less than zero हो गया, और ए तो ग्रेटर देन जीरो है ही, तो यानी क्या होना चाहिए, बी को लेस देन जीरो होना चाहिए, ठीक है, बी लेस देन जीरो है। अब हम देख सकते हैं कि mod b upon two a, mod b upon two a हम जानते हैं ये इवन नंबर है और बी लेस देन जीरो है, और यानी minus b upon two a क्या है, पॉजिटिव नंबर है, ये क्या है, एक पॉजिटिव नंबर है, ठीक है, अब ये एक पॉजिटिव नंबर है और यानी ग्रेटर देन ज़ीरो है और एक इवन नंबर भी है, तो यानी ये क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू टू होगा। ठीक है, या तो इवन नंबर है तो या तो टू होगा या टू से बड़ा होगा। ठीक, तो यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, mod b upon two a is greater than और इक्वल टू टू, क्योंकि ए तो ग्रेटर देन ज़ीरो है ही, हम जानते हैं ये चीज़। ठीक है, तो ये क्या बन गया, mod b is greater than और इक्वल टू फोर ए, और ये हमारा रिलेशन आ गया। अब ऑप्शंस में देखते हैं क्या करेक्ट है। ऑप्शंस में ऑप्शन बी करेक्ट है, mod b is greater than और equal to four a. Thank you.
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE MAINS और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।